कहते हैं स्वर्ग और मुक्ति दोनों का ही द्वार हमारा मन होता है। अस्वस्थ मन से उत्पन कर्म भी अस्वस्थी होते हैं और गलत नतीजे ही देते हैं। सौबातों की एक बात है, मन को नियंत्रण में कर लो तो जीवन स्वेम ही खुशाल हो जाएगा। तो आज हम ध्यान की अवस्था में जाकर अपने मन को शांत करेंगे और फिर कुछ positive affirmations यानि ऐसे विचारों का चैन करेंगे जो हमें एक सुगदाई जीवन बिताने में मदद करें। इन्हें आप रोज दोहराएं, वरना 21 दिन तक तो अवश्य करें। कोई भी एक विचार चुन लें जो आपको अपने जीवन में बदलना है और इन्हें एक मंत्र की तरह जबते रहें। मिसाल के तौर पर, जब आप महसूस करें कि आप नाकाबिल हैं, इस परिस्थिती से बाहर नहीं निकल सकते, तो बार-बार अपने मन को बूलें, मैं काबिल हूँ, मैं इस परिस्थिती से बाहर निकलूंगा और निकल रहा हूँ। शुरू करते हैं। गिंती तक करेंगे हैं। ऐसा करने से हमारा रक्त संचालन और मन नियंत्रत होता है। आप भी मन ही मन ये गिंती करें। और कभी भी मन अशान्त हो, तो आप इस तरीके से सास ले और ये आपको ज़रूर आराम देगा। पहले भाग के लिए नाक से सास अंदर खीचें। एक, दो, तीन, चार अब चार गिंती तक रोक लें इस सास को। ये दूसरा भाग है। अब चार गिंती तक सास को मुझ से बाहर छोड़ते रहें। दो, तीन, चार और सास फिर रोक लें इन चार गिंती तक कोई सास न भरें। फिर से करें। सास अंदर भरें गिनते रहें, सास रुखें, दो, तीन, चार, मुझे चार गिनती पर सास बाहर छोड़ें और रुख जाएं, एक और बार लंबी गहरी सास भरियें, रूखिये दो, तीन, चार और अब मुझ से सांस बाहर छोड़ते जाएं, कंधे धीले कर दें, धीरे धीरे अब सांस अपने आप अंदर और बाहर जा रही है, अपना ध्यान मेरी आवास से जोड़े रखें, कभी भी ये ध्यान भटके, तो सांस की गती पर ध्यान देना है, अपनी टांगों पर, इस भाग में किसी भी तरह का तनाव हो, उसे महसूस करें, भागने से, चलने से, यहां की मास पेशियों को, बिलकुल धीला छोड़ दें, सास छोड़ते छोड़ते, विश्राम, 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 अब ध्यान अपनी कमर पर, अपने नाभी के नीचले हिस्से पर ले जाएं, इस हिस्से को भी अप पूरी तरह से, धीला छोड़ दें, मास पेशियों को, धीला छोड़ दें, विश्राम, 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 अपना ध्यान, अपनी रीड की हड़ी पर ले जाएं, नीचे से लेके उपर तक, जहां वो आपके मस्त इस पूरे भाग को महसूस करें, यहां पर स्थित किसी भी तरह का तनाव हो, उसे पिघलने दें, कंधों को धीला होने दें, पेट को बिलकुल धीला छोड़ दें, सांस छोड़ते हुए छाती की मास पीशियों को भी धीला छोड़ दें, गर्दन गले को धीला छोड़ दें, यहां पर हो रहे खून के बहाओ को महसूस करें, उर्जा को महसूस करें हाथों को अपनी गोद में रहने दें और इनको पूरी तरह से धीला छोड़ दें इनमें जो भी भारी पन है उसे महसूस करें पर अब सांस छोड़ते हुए इसे जमीन की तरफ गिरने दें अब अपना ध्यान अपने चेहरे पर ले जाएं, इस पर लग रही हवा पर ध्यान दे चेहरे की सारी मास पेशियों को धीला छोड़ दे, दातों को भीचे नहीं, धीला छोड़ दे देखें कि ये हिस्सा खुल रहा है और एक ताजी उर्जा आप में समाने लगी है एक नए बदलाव के लिए आपके चेहरे पर एक नए उर्जा आने लगी है अब आप अपने शरीर को बिल्कुल आराम दायक स्थिती में ला चुके हैं इस थिती में अवचेतन मन को जिस भी तरह के सकारात्मक विचार देंगे वो इसमें आसानी से घर करेंगे और आपके व्यवहार में आपकी सोच में बहतरीन बदलाव लाएंगे मेरे साथ इन विचारों को अपने मन में दोहराएं मैं इस जीवन के लिए आभारी हूँ मैं इस शरीर इस सांस इन इंद्रियों के लिए आभारी हूँ जो मुझे मुफ्त में मिली है मैं आज से स्वस्थ हूँ शान्त हूँ यदि मैं अपनी अपेक्षा से कम हूँ तब भी मैं आसानी से खुद को बेहतर करने के लिए हर पल, हर दिन समर्पित हूँ मैं हर दिन नए और बहतर समाधान ढूनने में सक्षम हूँ मेरा मन शान्त है और मेरे नियंत्रण में है कठिन परिस्थितियों में मेरा धैर्य और बढ़ जाता है मेरा जीवन हर पल सुरक्षित होता जा रहा है शान्त होता जा रहा है मैं असीम हूँ मैं करुणा से भरपूर हूँ मैं अपने मन को सैयम में रख सकता हूँ मैं सिर्फ उन विचारों को सोचता हूँ जो या तो समाधान दे या सकारात्मकता मैं शान्त हूँ मैं सम्पूर्ण हूँ मैं स्वस्थ हूँ और मैं आज से इस ध्यान को केवल ज्यान वर्धक और सकारात्मक दिशा में रखूंगा मैं अपने भविश्य में खुश हूँ और इसे संपून करने के लिए हर दिन अच्छे कर्मों में तत्पर हूँ मैं बच्चों की तरह आराम दायक, गहरी, नींद में सूता हूँ और रोज अच्छे ताजे मन से उठता हूँ मैं समय का सदुप्योग करता हूँ मैं काबिल हूँ, मैं कामियाब हूँ और मैं हर दिन खुद में सकारात्मक बदलाओ महसूस कर रहा हूँ कुछ पल इस उर्जा को अपने अंदर समाने दे अब धीरे धीरे अपना ध्यान वापस अपने शरीर में लाएं अपने चेहरे पर एक मुस्कान रखें दोनों हथीलियों को वापस में रगड़िये और इनको अब अपने आखों पर रखकर थीरे से आखे खोलिये भविश्य में जब भी मन व्याकुल हो तो कमर सीधी करके ये तीन लंबी गहरी सांस लेने के बाद इन में से किसी भी विचार को निरंतर दोहराईएगा और दोहराते हुए कोई भी काम करें आप देखेंगे कि आपका मनोबल बढ़ गया है और आपका मन आपका बहतर साथ दे रहा है आज के लिए इतना ही मुझे सुनने के लिए धन्यवाद